हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि राजस्थान के हर एक कॉलेज, हर एक विश्वविद्यालय और हर एक प्राइवेट कॉलेज की जो एग्ज़ाम है वो अभी रद्द कर दी गई हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो डिग्री की एग्ज़ाम होनी थी वो अप्रैल और मई के अंदर ही होनी थी, चाहे वो फर्स्ट ईयर, चाहे वो सेकंड ईयर, चाहे वो थर्ड ईयर के कैंडिडेट हो, इसको लेकर यहाँ होनी थी। पर यहाँ पर जो है राजस्थान सरकार की तरफ से आप सभी के लिए एक निर्णय लिया गया और उस निर्णय के अंदर यह चीज़ डिक्लेयर किया गया कि जो भी एग्ज़ाम है, चाहे वो टेंथ हो, चाहे वो ट्वेल्थ हो, चाहे वो जो बोर्ड हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो विश्वविद्यालय हो, उन सभी की एग्ज़ाम को यहाँ पर postpone किया जाए, जैसा कि 2020 के अंदर किया गया था। पर यहाँ कैंडिडेट की इस चीज़ को लेकर यहाँ पर गजब ही कैंपिंग चलाई जा रही है और यहाँ कह सकते हैं कि हर एक न्यूज़ में हर एक अपडेट दी जा रही है कि राजस्थान की हर एक कॉलेज के जो candidate first year, second year और थर्ड ईयर के जो कैंडिडेट हैं उन्हें जल्द से जल्द प्रमोट कर कर उनकी जो है डिग्रियाँ उनके हाथ में दे देनी चाहिए। पर शिक्षा मंत्री ने इसके लिए एक कमेटी बनाई है और उस कमेटी का निर्णय यहाँ पर आपको 30 अप्रैल को आने वाला है। पर दोस्तों, उससे भी बड़ी एक अपडेट आ रही है जो मैं आपको देने वाला हूँ, क्योंकि आपको पता है कि राजस्थान के अंदर 2000 प्लस कॉलेज है, जिसमें कि यहाँ पर 250 प्लस जो है यहाँ पर सरकारी कॉलेज हैं, 28 या 29 यहाँ पर विश्वविद्यालय हैं और लगभग यहाँ पर जो है कॉलेज जो है यहाँ पर 17 से अट्ठा सत्रह या 1600 कुछ जो है प्राइवेट कॉलेज जो है राजस्थान के अंदर यहाँ पर दोस्तों। पर उन सभी को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। यह अपडेट आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि इस अपडेट में आपको पता चल जाएगा कि जो राजस्थान सरकार है वह किस के माध्यम से जो है आपकी प्रमोशन करेगी, आपको नंबर देगी। इसके बारे में इसके बारे में पूरी अपडेट आज के इस वीडियो में पता चल जाएगा और जो भी आपकी डाउट है प्रमोशन की वो भी आपको ख़त्म हो जाएगी कि आखिर आपको प्रमोट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा इसके बारे में। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल study zone के साथ। वीडियो बनाने में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, इसलिए दोस्तों आप एक लाइक जरूर करिएगा। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी को इस चीज़ के बारे में यहाँ पर पता है कि राजस्थान के अंदर जितने भी कॉलेज हैं, चाहे वो प्रथम वर्ष के हों, चाहे वो द्वितीय वर्ष के हों, चाहे वो वहाँ पर थर्ड ईयर के कैंडिडेट हो, उन सभी को यहाँ पर जो है प्रमोट कराने की बात चल रही है। यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं कि राजस्थान के अंदर इस जो है न्यूज़पेपर को प्रकाशित किया गया है, जिसमें कि कॉलेज में प्रथम और द्वितीय वर्ष के विद्यार्थी को प्रमोट करने की तैयारी हो रही है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि शिक्षा निर्देश द्वारा दोपहर दो बजे तक आप सभी को के प्रिंसिपल से मांगा गया है सुझाव। यहाँ पर इस चीज़ को आप नोटिस कर लीजिएगा, क्योंकि यह बहुत बड़ी अपडेट है, क्योंकि जो कैंडिडेट जिस विश्वविद्यालय या कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज में है, उन सभी के जो प्रिंसिपल हैं उन सभी से इस चीज़ को लेकर सुझाव मांगा गया है कि आपके जो अंडर डिग्री में कितने स्टूडेंट हैं और उनको किस आधार पर जो है हमें प्रमोट करना चाहिए और उनकी जो नंबर है वो कैसी देनी चाहिए। इसको लेकर एक बहुत ही बड़ी मीटिंग होने वाली है और उस मीटिंग के अंदर दोस्तों आपको पता भी चल जाएगा, क्योंकि कल दोपहर तक जो है आपको इस चीज़ के बारे में अपडेट मिल जाएगा, क्योंकि आज नहीं मिलेगा, क्योंकि आज दोपहर तक मीटिंग होगी और इसकी जो बात है वो आपको न्यूज़पेपर में कल देखने को मिल सकती है, उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ तो क्लियर हो गई आप सभी की कि जो प्रथम वर्ष के कॉलेज में है और जो सेकंड ईयर में है उन सभी को यहाँ पर जो है प्रमोट किया जाएगा। प्रमोट करने की तैयारी बन चुकी है। अपने अपने कॉलेजों के जो विश्वविद्यालय हैं, जो प्राइवेट कॉलेज है या जो सरकारी कॉलेज है, उनके जो भी प्रिंसिपल हैं, वाइस प्रिंसिपल हैं, इन सभी को इस चीज़ के बारे में काम पे लगा दिया गया है, उनकी तैयारी में लगा दिया गया है कि आप अपने कॉलेज के स्टूडेंटों को कितने नंबर देंगे, कैसे प्रमोट करेंगे, उस चीज़ को आपको यहाँ पर जो है हमें कमेटी के अंदर बताना होगा। और क्या आपकी रणनीति रहेगी कि आगे आने वाले समय में जो कैंडिडेट प्रमोट हुए हैं उनको किसी तरह का कोई दिक्कत ना होए। पर यहाँ पर एक चीज़ और देख सकते हैं कि जो शिक्षकों को बुलाने पर यहाँ पर ऑनलाइन पढ़ाने की भी मांग हो रही है कि थर्ड ईयर वालों को यहाँ पर जो है पूछताछ बहुत ही ज़्यादा जो इसके लेकर है, क्योंकि हमारी सिलेबस नहीं कवर है, क्योंकि जो राजस्थान सरकार है, जो विश्वविद्यालय है, उन सभी का यह कहना है कि थर्ड ईयर वालों को यहाँ पर एग्ज़ाम देना है। तो इसको लेकर कैंडिडेट्स की जो थर्ड ईयर में उनकी मांग आ रही है कि हमारी ऑनलाइन जो है ट्यूशन स्टार्ट करें और हमारी ऑनलाइन क्लास जो है जल्द से जल्द ज्वाइन करें। तो यहाँ पर लेके इसको लेकर भी जो वहाँ प्रिंसिपल को इस चीज़ के बारे में यहाँ पर उल्लेख किया गया है और यहाँ पर जल्द से जल्द जो है परिणाम जारी किया जाएगा। पर यहाँ पर इस चीज़ को लेकर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, क्योंकि जो थर्ड ईयर कैंडिडेट है उनको ये भी डिमांड आ रही है कि जब हमें 2020 के अंदर सेकंड ईयर से थर्ड ईयर में लाया गया तो यहाँ पर आखिर थर्ड ईयर में प्रमोट करने की बहुत ही बड़ी क्या दिक्कत आ रही है सरकारें को।
तो यहाँ पर दोस्तों उसके बारे में भी सरकार जो है जल्द ही आपको इसके बारे में राय देगी कि उन्हें क्या दिक्कत आई है और क्यों वो थर्ड ईयर की कैंडिडेट्स की एग्ज़ाम लेना चाहती है। तो यहाँ पर दोस्तों इस चीज़ को आपको क्लियर हो गया कि जो प्रथम वर्ष और द्वितीय वर्ष के जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर प्रमोट कर दिए जाएंगे और जो बाकी सारे कैंडिडेट हैं थर्ड ईयर के उनकी यहाँ पर एग्ज़ाम होगी। तो अगर इससे रिलेटेड हमारे पास और कोई भी अपडेट आएगा तो हम आप तक ज़रूर शेयर करेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।